हलो एवरिवन, वेलकम टू आहिल टेक फ्रेंट्स हाल ही में UPI Lite लाइट लॉंच हुआ है जिसमें आप एक बार में मेकसिमम 2000 रुपए एड मनी कर सकते हैं और इसमें आप पर ट्रांजेक्शन 200 रुपिस यानि 200 रुपए का आप लेन देने कर सकते हैं यह एक Lite वालेट के तरह आप इसे यूज कर सकते हैं कोई भी पीन आपको एंटर करने की जरूरत नहीं है इसमें जब आप पेमेंट करते हैं तो तो फ्रेस पहले ही फोन पे पेटियम भीम UPI ऐसे जो UPI एप से यह पहले ही अपने एप्लिकेशन में UPI Lite को लाइब कर चुके हैं मगर रिसेंटिली यहाँ पे गूगल पे ने अपने मोबाइल एप्लिकेशन में UPI Lite को एक्टिव किया है जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप गूगल पे में UPI Lite को एक्टिव कर सकते हैं पूरा मैं फुल प्रोसेस आपको करके दिखाने वाला हूँ कैसे उसमें आपको 8Bank अकाउंट करना है कैसे आप उसमें पैसे एड करेंगे कैसे उसका बाइलेंस चेक करेंगे यह पूरा मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊँगा तो मेरे साथ लाज टक महीं रहिएगा तो चलिए फ्रेंस वीडियो को इस्टार करते हैं तो फ्रेंस इसके लिए हम आ चुके हैं गूगल पे एप्लीकेशन में application में आने के बाद आपको simple क्या करना है simple आपको उपर profile का जो आपको icon दिखता है इसके उपर आपको tap करना है profile वाला icon पर जब आप tap करेंगे इसके बाद आपको दिख जाता है payment method का यहाँ पे तीन payment method आपको google pay में देखने को मिलते हैं पहले आपको bank accounts जो कि आप यहाँ link करके UPI से यूज़ कर सकते हैं rupee credit card जो कि हाली में यहाँ पे launch हुआ था rupee credit card भी आप google pay से link करके payment कर सकते हैं अब यहाँ पे तीसरा आपको payment method मिल जाता है UPI light का UPI light वाले option पे आप simple यहाँ पे tap करेंगे tap करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा UPI fast pin free payments aid money इसमें जैसे के मैंने पहले बता दिया maximum balance आप 2000 रुपए यहाँ पे add कर सकते हैं और आप 200 रुपए एक बार में आपे transaction कर सकते हैं पहले भी paytm और phone pay में यह service जो है कि live हो चुका है तो काफी लोग उपने use कर रहा है चलिए friends simple क्या करना है इसमें UPI light register करने के लिए continue वाले option पे आपको tap कर देना है इसके बाद friends आपको नीचे bank account देखने को मिल जाता है यह वो bank account है जिससे आप UPI light में पैसे aid कर सकते हैं यहाँ पे ध्यान सही से रखिएगा यहाँ पे select कर लिजाएगा अगर आपका एक से ज़्यादा bank account है तो आप उस bank account को select कर लिजिए जिससे आप इसमें aid money कर सकते हैं ठीक है इसके बाद continue वाले option पे आपको click कर देना है इसके बाद आपको जितना भी पैसा यहाँ पे aid करना है वो amount आप यहाँ पे डाल दीजिए amount डालने के बाद आप aid वाले option पे टैप कीजिए इसके बाद अपना UPI pin डालिए payment successful हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा UPI light ready हो चुका है हमारा balance यहाँ पे aid हो चुका है इसके बाद simple आपको got it वाले option पे tap कर देना है UPI light वाला option अब आप जब देख पा रहे हैं यहाँ तो यहाँ UPI light एक tip दिखा रहा था आप यहीं से आके पैसे aid कर सकते हैं जितना भी आप चाहें इसमें पैसे aid कर सकते हैं 2000 से कम का limit है यहाँ पे आपको पहले ही पता है तो यहाँ देख सकते है आपको UPI light बैलेंस देखने का आपको option मिल जाता है यहीं पे आपका UPI light बैलेंस देख जाता है तो आप इस तरह से Google Pay में UPI light wallet को आप यूज कर सकते हैं कापी आसान परसे से जो कि मैंने आपको इस वीडियो में करके दिखा दिया I hope friends वीडियो आपको पसंद आयोगा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा जैहिंद